हेलो दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel nursing reviews and quiz में। दोस्तों एक बार फिर से बिल्कुल Permanent Vacancy की वीडियो हम लेकर आ चुके हैं आपके लिए। जी हाँ दोस्तों फ्रेंड्स, बिल्कुल Permanent Vacancy होने वाली है और पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो हमारे साथ वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है Nursing Reviews And Quiz, तो दोस्तों अभी सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को। सब्सक्राइब पर क्लिक करें और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर ज़रूर क्लिक करें। दोस्तों यदि आपने ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक नहीं किया है दोस्तों, तो आपको आने वाले सभी वीडियो की अपडेट नहीं मिल पाएगी। हमारे चैनल से सभी वीडियो की अपडेट पाने के लिए दोस्तों ऑल नोटिफिकेशन पर ज़रूर क्लिक करें। यहाँ पर वैकेंसी की जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं वो होने वाली है दोस्तों झारखंड से, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग से, यानी कि JSSC से वैकेंसी है। दोस्तों वैकेंसी बिल्कुल परमानेंट होने वाली है और ऑल इंडिया के लिए वैकेंसी यहाँ पर निकाली जा चुकी है। श्रेणी ए के पद पर नियुक्ति हेतु प्रतियोगी परीक्षा 2022 नियमित भर्ती यहाँ पर निकाली गई है, जिसमें दोस्तों परिवार कल्याण विभाग के पत्रांक 68 के द्वारा यह नोटिफिकेशन निकाला गया है। रिम्स रांची अंतर्गत परिचारिका श्रेणी ए के पद पर नियुक्ति हेतु प्रतियोगी परीक्षा 2022 का आयोजन किया जा रहा है, जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं, यानी कि ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट किए जा रहे हैं, जो कि आप online website J S S C dot nic dot in पर जाकर भर सकते हैं। फ़ीस की बात करें तो यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस मात्र हंड्रेड रुपीज़ आपके लिए रहने वाली है और यहाँ पर परीक्षा शुल्क जो है S C S T candidates के लिए केवल फिफ्टी रुपीज़ ही रहने वाला है, बाकी अदर कैटेगरीज़ के लिए हंड्रेड रहेगा। रिजर्वेशन जो कि एज़ पर गवर्नमेंट रूल्स है उसके हिसाब से रहने वाला है। आगे हम बात करें तो पोस्ट की, तो पोस्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल पोस्ट 250 के अबव रहने वाली है, यानी कि 270 के अराउंड आपकी, 370 के अराउंड आपकी पोस्ट रहने वाली है, जिसमें दोस्तों कैटेगरी वाइज डिवाइड की गई है। S C, S T, O B C, general सभी कैटेगरीज की यहाँ पर डिवाइड की गई है। जनरल की आप देख सकते हैं 141 पोस्ट है। 80 जो है अनुसूचित जनजाति यानी कि एस सी के लिए और एस टी के लिए 37 पोस्ट यहाँ पर दी गई है। इस प्रकार कैटेगरी वाइज यहाँ पर पोस्ट डिवाइड भी की गई है दोस्तों।
अब बात करें हम इसमें सैलरी की और क्वालिफ़िकेशन की, तो यहाँ पर क्वालिफ़िकेशन जो है आप देख सकते हैं बीएससी नर्सिंग और BSc nursing council, Jharkhand state nursing council, recognise university of institute BSc nursing यानी कि पोस्ट सर्टिफिकेट जो होता है, पोस्ट बीएससी नर्सिंग वाले कैंडिडेट भी यहाँ पर Apply कर पाएंगे। स्टेट नर्सिंग काउंसिल से आपका रजिस्ट्रेशन हो या इंडियन नर्सिंग काउंसिल से रजिस्टर्ड हो तो आप इसमें Apply कर सकते हैं। Diploma in general nursing and midwifery GNM वाले कैंडिडेट भी यहाँ पर Apply कर पाएंगे, यानी कि जीएनएम, पोस्ट बीएससी, बीएससी तीनों कैंडिडेट यहाँ पर Apply कर सकते हैं। स्टेट नर्सिंग काउंसिल का यहाँ पर रजिस्ट्रेशन मांगा गया है। परिचारिका श्रेणी ए के नाम से दी गई है, यानी कि परिचारिका जो कि स्टाफ नर्स ए की पोस्ट यहाँ पर होने वाली है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर क्वालिफिकेशन की हमने बात कर ली है, तो अनिवार्य अनुभव यहाँ पर एक्सपीरियंस भी यहाँ पर बताया गया है। 50 बेडेड हॉस्पिटल का आपका जो है 2 ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पर कंपलसरी दिया गया है। तो 2 साल का आपको एक्सपीरियंस यहाँ पर लगाना होगा जो कि 50 बेडेड हॉस्पिटल का होना आवश्यक है। अन्य अनिवार्य शर्तों में यहाँ पर registered as a nurse midwife with state या Indian nursing council, state nursing council से या इंडियन नर्सिंग काउंसिल से आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन मांगा गया है दोस्तों। अभ्यर्थी से उपरोक्त पद के विरुद्ध आवेदन प्राप्त की अंतिम तिथि जो है उच्च तालिका के स्तंभ 5 अंकित पर न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता और आपके जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है अंतिम तिथि से पहले एक्सेप्ट किए जाएंगे। अंतिम तिथि यहाँ पर बात करेंगे हम आगे। प्रतियोगिता स्तर यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। यदि आपने स्पोर्ट्स में भाग लिया है तो आपको यहाँ स्पोर्ट्स कैटेगरी से भी आप Apply कर सकते हैं। एज क्वालिफिके एज की लिमिट जो है वो 31/3/2021 तक गणना की जाएगी। मिनिमम आपकी 18 इयर्स यहाँ पर एज दी गई है और जनरल कैटेगरी के लिए 35 इयर्स है, अदर के लिए 37 और 38 अनुसूचित जनजाति जनजाति के लिए 40 इयर्स यहाँ पर रहने वाली है। जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है दोस्तों वो भी इसमें Apply कर सकते हैं, उनके लिए भी एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर एक्सेप्ट किए जा रहे हैं। परीक्षा आपकी रिटन एग्ज़ाम यहाँ पर रहने वाला है, जिसमें दोस्तों आपको जो है नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पर रहेगी।
सो फ्रेंड्स, एप्लीकेशन भरने के लिए आपको जो है जे एस एस सी की dot nic dot in site पर जाना होगा। वहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ीस आपको भरनी होगी, एप्लीकेशन भरना होगा। तत्पश्चात आप अपना रजिस्ट्रेशन कर लें। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसमें मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपको डालना होगा, लॉगिन करना होगा। उसके बाद आप जो है सेव टू कंटिन्यू पे करके आपको जो है एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट कर सकते हैं। शुल्क जो है वो आपको पे करना होगा, वो भी ऑनलाइन ही होगा। फ़ीस आपकी ऑनलाइन ही पे करनी होगी। परीक्षा की तिथि जो है वो निश्चित की जाएगी, वो आपको जो है मिल जाएगी। यहाँ पर आवेदन की प्रविष्टियों में संशोधन यानी कि आप कुछ करेक्शन भी कर सकते हैं, जो कि आठ छः दो हज़ार बाईस से दस छः दो हज़ार बाईस तक कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन पत्र में अभ्यर्थी का नाम, जन्मतिथि, ईमेल आईडी वगैरह आप जो है सोच समझ के ही डालें, अच्छे से डालें, फिलअप अच्छे से करें, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। रजिस्ट्रेशन की डेट आपकी लास्ट डेट यहाँ पर इकतीस पाँच तक आपकी रजिस्ट्रेशन की डेट रहने वाली है। एप्लीकेशन फ़ीस आप जो है चार जून तक दे सकते हैं। फ़ोटो और हस्ताक्षर की बात करें हम यहाँ पर तो आपको वो अपलोड करने होंगे। उसके बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट निकाल लेना होगा। आठ छः से दस छः तक आप ऑनलाइन एप्लीकेशन को करेक्शन कर सकते हैं। तो यानी कि आपकी जो लास्ट डेट है वो इकतीस मई रहने वाली है। इसके बाद आपको जो है एप्लीकेशन फ़ीस के लिए एक्स्ट्रा फोर डेज़ दिए जा रहे हैं। इसके बाद आपका करेक्शन भी कर पाएंगे आप इसमें। तो परीक्षा शुल्क आपको ऑनलाइन ही पे करना होगा। उसके लिए आप डायरेक्ट वहाँ पर जैसे ही फ़ीस पे पे जाएंगे आपके पास ऑप्शन आ जाएगा। सीबीटी यहाँ पर एग्ज़ाम होगा, यानी कंप्यूटर बेस्ड आपका टेस्ट यहाँ पर होने वाला है। नॉर्मलाइज अंक के आधार पर तैयार की जाएगी परीक्षा सूची। मुख्य परीक्षा आपके 120 प्रश्न की होने वाली है। आपके 120 प्रश्न की नर्सिंग से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, जो कि दो घंटे के समय आपको दिया जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो में जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी हमने पूरी शेयर करी है। आपको इसका सिलेबस भी चाहिए तो हमें comment Box में लिखिए, आपको इसका सिलेबस भी ज़रूर बताया जाएगा। Permanent Vacancy है, अच्छी वैकेंसी है, तो दोस्तों ज़रूर इसमें Apply करें। और वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you दोस्तों। फ्रेंड्स, ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है। यदि अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर ज्वाइन कर लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी नोटिफिकेशन हम इस पर शेयर करते हैं। ये नोटिफिकेशन शेयर किया हुआ है 20 जनवरी का, यानी कि कल का।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी नोटिफिकेशन हम शेयर करते रहते हैं दोस्तों। 142 यहाँ पर एक पोस्ट निकाली गई है, तो उसके वीडियो भी लिंक, वीडियो के लिंक भी हम यहाँ शेयर करते हैं। इनकेस आपके पास कोई नोटिफिकेशन नहीं आता है यूट्यूब से तो आप यहाँ से भी प्राप्त कर सकते हैं वीडियोस का। तो दोस्तों यदि अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर ज्वाइन कर लें। Thank you.